अस्सलाम वालेकुम dear student, welcome to I M chemist. This is Imran और आज की जो वीडियो है ये एसएससी और HSSC दोनों स्टूडेंट्स के लिए है जो फेडरल बोर्ड से एफिलिएटेड हैं और जो सेकंड एनुअल एग्जाम के वेटिंग है उन्होंने अप्लाई कर लिया है और अभी इस वक्त वो तैयारी कर रहे हैं सेकंड एनुअल एग्जाम के अबाउट। और वो बच्चे ये पूछते हैं कि सर हमें ये बता दें कि जो इम्प्रूवमेंट या सेकंड एनुअल एग्जाम का पेपर होगा वो किस तरह होगा। बात ये पूछते हैं कि क्या इम्प्रूवमेंट एग्जाम में मार्क्स बढ़ते भी हैं या नहीं बढ़ते। सो देखो, पहली बात आपकी ये है कि जो आप लोग ये पूछ रहे हो कि कैसे होगा, तो देखो पेपर जिस तरह नॉर्मल एग्जाम होते हैं, जिस तरह आप लोगों ने फर्स्ट एनुअल एग्जाम दिया, जिस तरह अगर आप टेंथ के स्टूडेंट हो, जिस तरह आपने नाइन्थ में पेपर दिए थे, या आप टेंथ के जो फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हो, जिस तरह आप लोगों ने टेंथ में एग्जाम दिया था, या सेकंड ईयर के स्टूडेंट हो जिस तरह फर्स्ट ईयर में एग्जाम दिया था, मतलब जिस तरह अगर आप फेडरल बोर्ड के साथ पहले से एफिलिएटेड हो, जिस तरह आप एग्जाम्स देते हो हंड्रेड परसेंट उसी तरह फुल फ्लेज एग्जाम होता है। इस, इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है। इवन कुछ बच्चे पूछते हैं कि सर पेपर क्या वही आएगा, हम दोबारा से उसमें अपीयर होंगे, तो ऐसा कुछ नहीं होता। ये एक नया पेपर आपके लिए बनाया जाता है, कोर्स कंटेंट वही होता है, ठीक है, जो आपके साथ ऑलरेडी फेडरल बोर्ड शेयर कर चुके हैं, जो आपकी बुक्स हैं उन्हीं में से पेपर बनेगा और फॉर्मेट भी एग्जैक्टली वही होगा। फॉर्मेट के अंदर भी कोई चेंजेस नहीं होंगी, ना कोई मार्क्स में चेंजेस होगी, ना कोई चेकिंग में चेंजेस होंगी। हंड्रेड परसेंट एग्जैक्टली वही उसका फॉर्मेट पेपर का यही होगा, लेकिन उसमें क्वेश्चंस क्या होंगे वो चेंज होंगे। और दूसरी मार्किंग जो है, मार्किंग स्टूडेंट्स ये कहते हैं कि सर मार्किंग जो है वो स्ट्रिक्ट नहीं होती क्योंकि बच्चे जो है तो बहुत सारे उनके मार्क्स कम होते हैं। तो देखो जिस तरह फर्स्ट एनुअल एग्जाम में चेकिंग हुई है, जिस तरह आपके रिजल्ट आया है वही आएगा। लेकिन अब जो बच्चे पूछते हैं कि मार्क्स इंक्रीज होते हैं तो या नहीं होते, देखो आपके मेहनत के ऊपर है। मैं अगर आपको अपनी एक बात बताऊं, एक, एक दफ़ा मेरे साथ इस तरह होता कि मैं यूनिवर्सिटी में आ, मेरे मार्क्स जो थे वो कम थे, तो मैं अपने एक टीचर के पास गया, मैंने कहा सर मेरे जो मार्क्स हैं ये आपने मुझे कम दिए हैं। तो उन्होंने मुझे कहा कि सो उन्होंने मुझे कहा कि आप बैठ जाओ। उसमें जब बैठ गया उनके ऑफिस में तो टीचर ने मुझे कहा कि देखो मार्क्स जो है ना, मार्क्स लिए जाते हैं, ठीक है, मार्क्स जो हैं वो लिए जाते हैं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि अगर आप एफर्ट्स करोगे तो आपके मार्क्स जो हैं वो अच्छे आएंगे। जितनी ज़्यादा एफर्ट्स करोगे उतने ज़्यादा आपके मार्क्स आएंगे। अगर आप एफर्ट्स नहीं करोगे तो देखो जो सेकंड एनुअल एग्जाम देते हैं मेनली वो स्टूडेंट्स देते हैं जिनके मार्क्स कम आए हैं या आ, वो होते हैं जिन जो इम्प्रूव करना चाह रहे हैं। तो अगर आपके मार्क्स कम आए हैं, इम्प्रूव करना चाह रहे हो, तो उसकी रीजंस क्या हो सकती हैं? उसकी रीजन हंड्रेड हो सकती हैं, उसकी बहुत सारी रीज़न हो सकती हैं। एक तो एक बीमार हो गए हो या घर में कोई इश्यू था, वो तो अलग बात है। लेकिन अगर आप पढ़ नहीं रहे थे, आपने मेहनत नहीं की थी, तो फिर बोर्ड वाले आपको मार्क्स कहाँ से देंगे? वो बच्चे जिनके मार्क्स कम आ जाते हैं तो वो बोर्ड को या टीचर्स को ब्लेम करते हैं कि बोर्ड ने हमें मार्क्स कम दिए हैं। एक्चुअली होता है क्या है कि बोर्ड में किसी का कोई अपना नहीं होता। जो टॉपर्स हैं जिनके अच्छे मार्क्स आते हैं, आप अपने कॉलेज में देखो, अपने स्कूल में देखो कि आपके क्लास फेलोज़ के कितने अच्छे मार्क्स आए हैं, तो वो कोई आपके दुश्मन नहीं होते। जिस तरह आप पेपर करते हो उसी तरह आपके मार्क्स आते हैं। हाँ, ये हो सकता है कि एक आध थोड़ी बहुत मिस्टेक्स होती हैं, जिस तरह बच्चे रीचेकिंग के लिए अप्लाई कर रहे हैं, हमारे साथ बहुत सारे बच्चे हैं जिनके मार्क्स जो हैं वो बढ़ रहे हैं, ठीक है। मतलब ये है कि चेकिंग में मिस्टेक हो सकती है। मैं ये भी नहीं कहूँगा कि जो फेडरल बोर्ड की टीचर्स हैं, जो चेकर्स हैं, वो इंसान नहीं है। इंसान, हमारे एक प्रोफेसर कहते थे कि इंसान जो है वो गलती का पुतला है, ठीक है। वैसे कहा जाता है पुतला है, वो कहते थे कि गलती का पूरा पतीला ही है। तो इसका मतलब ये है कि वो भी इंसान ही हैं, उनसे भी मिस्टेक हो सकती है। लेकिन आपने अपने एंड पे जो कोशिश करनी है वो ये है कि अपनी मेहनत जारी रखें और अल्लाह के ऊपर भरोसा रखें, पेरेंट्स की दुआएं लें, तो इंशाल्लाह आपके मार्क्स जो हैं वो ज़रूर इंप्रूव होंगे। बाकी अगर आप कुछ भी पूछना चाहते हो तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर मेंशन कर सकते हो। Thanks for watching.